Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये जो आप एनडीटीवी का न्यूज़ आर्टिकल देख रहे हैं, इसमें NTA ने कहा है कि neet 21 का स्कोर बीएससी नर्सिंग और लाइफ साइंसेज में एडमिशन के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। ये NTA से बातचीत होने के बाद ही एनडीटीवी ने इस प्रकार की बात कही है। इसमें आप जो पूरा आर्टिकल देख रहे हैं, इसमें ये लिखा गया है कि पहले 2020 तक जो नीट स्कोर यूज़ होता था वो एमबीबीएस, बीडीएस, आयुष और वेटनरी प्रोग्राम में एडमिशन के लिए नीट स्कोर यूज़ होता था, लेकिन अभी आने वाले समय में यानी 2021 में ये बीएससी नर्सिंग और लाइफ साइंसेज कोर्सेज में एडमिशन के लिए भी ये स्कोर यूज़ हो सकता है। हालांकि ये NTA ने अभी तक अपने वेबसाइट पर इस प्रकार की कोई ऑफिशियल इंफॉर्मेशन नहीं दी है। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन जब आएगा neet 21 का, उसमें सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, क्योंकि जो भी नीट से एडमिशन होता है, पिछली बार जब नीट 20 का इंफॉर्मेशन बुलेटिन आया था उसमें महाराष्ट्र स्टेट के लिए जिन जिन कोर्सेज में नीट स्कोर से एडमिशन होता था उसकी पूरी लिस्ट दी गई थी। तो इस प्रकार से कौन-कौन से कोर्सेज में neet 21 के स्कोर के थ्रू एडमिशन होगा, ये पूरी जानकारी हमें इंफॉर्मेशन बुलेटिन में ही मिलेगी। ये एनडीटीवी का न्यूज़ आर्टिकल है, आप ये देख सकते हैं इसमें। और इसमें ये भी लिखा है कि जो स्टेट हैं वो भी neet 21 का स्कोर यूज कर सकते हैं बाकी कोर्सेज के लिए। तो जैसे ही इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अभी तक इतनी ही अपडेट है कि एनडीटीवी जो न्यूज़ आर्टिकल है एजुकेशन का, उसमें यही कहा गया है कि नीट का जो 21 का स्कोर है वो बीएससी नर्सिंग और लाइफ साइंसेज कोर्सेज के लिए भी यूज़ हो सकता है। तो जैसे इसके बारे में अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।